यदि आप लॉ पढ़ना चाहते हैं तो कहीं और क्यों जाना, हमारे ऐप को डाउनलोड करें और लॉ पढ़ें।
नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमि। आज हम लोग ये जो हरियाणा पंजाब में रेल रोको चक्का रोको andolan की तरफ बढ़ रहे हैं किसान, और इनको भड़काने वाले सही से भड़का रहे हैं। मैं ये जो 3 बिल आए हैं, बल्कि 4 बिल आए हैं, 3 की चर्चा हम लोग कर रहे हैं, चौथे की चर्चा शायद लोग नहीं कर रहे हैं। इन चारों बिलों से ऐसे 5 क्या लाभ हानि होने वाले हैं जो हमारे जीवन को परिवर्तन करने वाले हैं, हमारे किसान के जीवन को परिवर्तन करने वाले हैं, उन 5 लाभ हानि को डिस्कस करेंगे। पहली बात, सरकार ने एक बिल में ये कहा कि देश में कोई भी व्यक्ति मंडी समिति से बंधा हुआ नहीं होगा, यानी कि किसान मंडी समिति से बंधा हुआ नहीं होगा। मंडी समिति के बारे में मैं आपको बता दूं कि हर ज़िले में एक मंडी रहती है, मंडी की एक समिति होती है, मंडी समिति की एक रसीद कटती है। अब सपोज़ मेरा कोई सामान कहीं किसी कोल्ड स्टोरेज में है या किसी जगह पर ऐसा है जहां पर हम उसको रख सकते हैं, या मेरे खेत में उगा हुआ है, मेरे पास वो धन है, मैं उसको बेचना चाहता हूँ। हमने मंडी समिति की रसीद कटवानी होती है। लोकल में अगर हमने ट्रांजैक्शन कर दिया, एक गांव में ही बेच लिया आपस में, तो बात अलग है, लेकिन अगर मुझे कहीं बाहर ले जाना है तो मंडी समिति की रसीद काटनी ही होती थी, क्योंकि मंडी समिति की रसीद के बगैर वो नहीं जा सकता। तो अभी इन्होंने ये किया है इस बिल में कि मंडी समिति से कोई भी किसान बंधा हुआ नहीं होगा, किसान अपनी फसल डायरेक्टली बेच सकता है, उसको मंडी समिति की रसीद काटने की ज़रूरत नहीं। अब चिंताएं इसमें ये हो सकती हैं लोगों की कि मंडी समितियों की अगर ये आमदनी ख़त्म कर देंगे तो फिर आगे मंडी समिति धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगी, प्राइवेटली सेल होने लगेगा, डिफरेंट प्लेसेस पर सेल होने लगेगा, तो भविष्य ख़राब हो जाएगा। देखिए, मंडी समितियाँ स्टेट स्पॉन्सर्ड होती हैं हमेशा से, तो राज्य सरकार के हाथ में मंडी समिति रहती है, और राज्य सरकार के अगर हाथ में मंडी समिति रहती है तो राज्य सरकार का काम होगा कि वो मंडी समिति को मेंटेन करे। हमारे ऊपर से, किसान के ऊपर से एक बर्डन खत्म होता है कि उसको मंडी समिति की रसीद कटवानी ही होगी। अब मैं अपना, जैसे हमारे यहाँ आलू होता है, हम अपने आलू को अगर मुंबई की मार्केट दिखाना चाहते हैं तो हमने कोल्ड स्टोरेज से उसको निकाल कर सबसे पहले मंडी समिति की एक रसीद कटवानी होती है। मंडी समिति की रसीद कटवाने के बाद हम उसको यहाँ से बेच सकते हैं। अब वो भी जब रास्ते में जाता है तो हमारे ज़िले की जो मंडी समिति की रसीद है, उस रसीद के साथ साथ जब बॉर्डर क्रॉस करेगा तो बॉर्डर पर भी हमको हर स्टेट की मंडी समिति अगर बना रखी है, हालांकि सभी स्टेटों का अलग अलग मामला रहता है, तो हर स्टेट की अपने को मंडी समिति की एक रसीद कटवानी होती है। तब मैं लास्ट डेस्टिनेशन पर पहुंचूंगा और जब मुंबई की मंडी में एंटर करूंगा तो मुंबई की मंडी भी फिर से मुझे एक मंडी समिति की रसीद काटेगी।
वो मंडी समिति की रसीद काटे बगैर हमारा सामान वहाँ बिक नहीं सकता। अभी क्या है कि अगर आप मंडी में बेचना चाहते हैं तो आप मंडी में बेचिए, जैसे पहले व्यवस्था चल रही थी। अगर आपको लगता है कि मैं डायरेक्ट सेल कर सकता हूं तो आवश्यक नहीं है कि आप मंडी समिति के माध्यम से बेचें और मंडी समिति की रसीद आप कटवाएं। आप क्यों अपने ऊपर बर्डन लेंगे? हमारा पैसा बच रहा है, मंडी समिति का जो पैसा कटता था वो पैसा सरकार ने बचा लिया। अब इसका मतलब ये हो गया कि एक किसान एक देश, यानी कि देश के किसी भी कोने में किसान को ये अधिकार होगा कि वो अपने सामान को कहीं भी बेच सकता है और किसी भी तरह से बेच सकता है, जैसे उसकी इच्छा चाहे वैसे। वो मंडी से बेचना चाहे मंडी से बेचे, वो प्राइवेटली बेचना चाहे प्राइवेटली बेचे, वो डायरेक्ट बेचना चाहे डायरेक्ट बेचे, वो देश की किसी भी मंडी में डायरेक्ट बेचना चाहता है तो वो बेच ले, वो अपने खेत में बेचना चाहता है खेत में बेच ले, वो अपने घर में बेचना चाहता है अपने घर में बेच ले। हमें पूर्ण स्वतंत्रता होगी कि हम फ्री हैं, हमें जहाँ पर रेट उचित मिलेगा, जिस प्रकार से भी रेट उचित मिलेगा हम उसको बेचेंगे। मैं मंडी समिति से किसी बीज के बिचौलिए से बंधा हुआ नहीं। मंडी समिति का मतलब होता है कि मंडी में जब सामान ले जाएंगे तो वहाँ एक पर्टिकुलर आड़त होगी, उस आड़त के माध्यम से ही हम उसको बेचेंगे। वहाँ हम प्राइवेटली नहीं बेच सकते, हम आड़त के माध्यम से बेचेंगे। आड़त वाला जो भी हमारा रेट तय करता है वो रेट वो तय करता है। और हमने मुंबई की मंडी में तो खुद अपनी आंखों से देखा कि एक ऊपर से गमछा डाल लेते हैं और गमछा डालकर दोनों अंदर उंगलियों से कुछ रेट तय करते हैं। किसान को पता नहीं होता कि हमारा किस रेट पे बिक रहा है, और वो जो भी तय करके कहते हैं हमने इस रेट में बेच दिया, मतलब बेच दिया। फिर किसान उसमें बहुत बार ऐसा कहता है नहीं नहीं हमने नहीं बेचना, तो कहते हैं नहीं अब बात ख़राब हो रही है, ऐसा वैसा, तो बड़े झंझट होते हैं। अब ये जो आड़ती है ये विक्रेता से मिल जाता है तो समस्याएं खड़ी होती हैं। इसलिए अब ये आड़ती के चक्कर में, बिचौलिए के चक्कर में अपने नहीं पड़ना। अगर बेचवाना है तो हमें बिकवाएं, कोई समस्या नहीं है, लेकिन अगर हम नहीं बिकवाना चाहते तो मैं मंडी समिति से, किसी आड़ती से, किसी बिचौलिए से बंधा हुआ नहीं हूँ। एक चीज़ बिल्कुल क्लियर होती है इससे। दूसरी बात यह है कि हम स्टेटहुड से बंधे हुए नहीं हैं कि राज्य हमारी जो सामान होता था वो राज्य की अनुमति हमको चाहिए होती थी अपना राज्य क्रॉस करने के लिए। अभी इसमें क्या उन्होंने किया है कि एक देश एक किसान पूरे देश में कहीं भी बेच सकता है, वो किसी भी राज्य के रिस्ट्रिक्शन से बंधा हुआ नहीं रहेगा। तीसरी बात जो इसमें कही है दूसरे बिल में, उन्होंने कहा प्री बुवाई एग्रीमेंट। अब हमारे साथ क्या होता है, बहुत सारी समस्याएं हमारे देश में होती हैं कि स्टैटिस्टिकल डेटा अपने पास नहीं होता, और डेटा ना होने की वजह से हम अपना सामान बो लेते हैं। और किसान जो भी सुनेंगे इस वाले को, तो किसान को सबको मालूम है कि उसको 2-3 साल में एक बार बहुत बड़ा घाटा पड़ता है और एक बार फ़ायदा भी होता है। जिस बार मालूम पड़ा सीमांत किसान है उसको घाटा हो गया तो फिर अगली बुवाई के लिए उसके पास पैसे भी नहीं होते, और कभी कभी उसकी लग जाती है। पैसा हाथ में अगर आ गया तो वो अपने काम निपटा लेता है, फिर अगले साल पैसा डूब गया तो बहुत बार ऐसा होता है कि वो बैंक से कर्जा लेता है और कर्ज लेकर बीज बोता है, बीज बोने के बाद उसकी फसल ख़राब हो जाती है तो बैंकों के कर्जे में आ जाता है। फिर ये जो हमारे किसान नेता हैं ये कर्ज माफ़ी का आंदोलन छेड़ते हैं और दुनिया भर की रैलियाँ, किसान रैली और ये वो निकालते हैं।
अभी इस बिल से एक बड़ी अच्छी सुविधा दी है। आप अगर बैंक से कर्ज लेना चाहते हैं, किसी ने मना नहीं किया, वो व्यवस्था वैसी की वैसी लागू है जैसी पहले चलती थी। दूसरी व्यवस्था इन्होंने ये कर दिया है कि जो फ्रूट प्रोसेसिंग एजेंसियां हैं, कंपनियां हैं, जैसे कोई चिप्स बनाता है तो चिप्स बनाने वाली कंपनी को साल में उसको मालूम है कि उसको 500 ट्रक आलू की आवश्यकता पड़ती है, 100 ट्रक आलू की आवश्यकता पड़ती है। वो क्या कर सकता है कि, और उसको एक पार्टिकुलर क्वालिटी का आलू चाहिए होता है, वो क्या कर सकता है, वो किसान से कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है और बोते समय उसका रेट तय कर सकता है। अब किसान की इच्छा की बात है कि वो बोते समय ये तय कर ले कि भाई हमारा मैक्सिमम ये 500 रुपये का क्विंटल बिकता था या 1000 रुपये का एक क्विंटल बिकता था, हम सब 500 रुपये क्विंटल में आपके साथ एग्रीमेंट करेंगे, हम आपके द्वारा कहा गया आलू बो देंगे जो आप बताओगे, लेकिन हम आपके अनुसार फसल तभी बोएंगे जब मुझे कम से कम इतने पैसे आप दोगे। अब ये प्री बुवाई एग्रीमेंट जब हमने कर लिया और हमने ये तय कर लिया कि हमें इतना मिनिमम प्राइस चाहिए ही चाहिए, किसान के पास ये अधिकार होगा कि वो ना करना चाहे तो ना करे किसी कॉर्पोरेट सेक्टर के साथ, लेकिन कॉर्पोरेट इन्वेस्टमेंट इस माध्यम से आता है, वो एडवांस पैसा ले लेता है, बीज का पैसा ले लेता है, खेत में बुवाई का पैसा ले लेता है और एग्रीमेंट एक रजिस्टर कर लेता है और उस एग्रीमेंट के माध्यम से वो ये तय कर लेता है इतना मिनिमम हमको मिलना ही होगा। अब उसमें दोनों प्रकार के हो सकते हैं कि मिनिमम इतना या फिर मार्केट जो भी इनमें से ज़्यादा हो, ये भी तय किया जा सकता है, और नहीं तो इतने से इतने रेट के बीच में हम तय कर लेते हैं, ये भी तय किया जा सकता है। वो डिपेंड करेगा किसान किस तरह से तय करता है। लेकिन अगर किसान ये तय करता है कि हमें मिनिमम इतना चाहिए तो फिर वो मिनिमम के हिसाब से एग्रीमेंट हो सकता है। अब ये जो रेट है, कोई आवश्यक नहीं कि हम मिनिमम सपोर्ट प्राइस से नीचे करें, हम एग्रीमेंट करते समय मिनिमम सपोर्ट प्राइस के ऊपर भी एग्रीमेंट करेंगे। तो इससे क्या लाभ होगा कि जो हमारे दिमाग में आशंका है कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस सरकार जो देती है वो सरकार परचेज न, ऐसा ना हो बंद कर दे। केंद्र सरकार ने कहा कि जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस वाला जो सरकारी परचेज है वो सरकारी परचेज वैसी ही खुली रहेगी जैसी हमेशा से खुली रहती है, लेकिन आपके पास ऑप्शन होगा, मतलब किसान के पास एक ऑप्शन होगा कि वो चाहें तो लेवी में बेचे और चाहें तो प्राइवेट सेक्टर को बेच ले, एग्रीमेंट उसी समय कर ले जिस समय वो बोने जा रहा है कि भैया हम आपकी फसल आपके द्वारा आपके कही गई फसल हम बोएंगे, लेकिन इस फसल में इतना एकड़ में इतना पैसा मुझे चाहिए ही चाहिए। अब उससे एजेंसियों का, कंपनियों का क्या होगा, कंपनी उसमें एक्सपर्ट आपको देंगी कुछ, जो एक्सपर्ट्स महीने दो महीने में आपके खेत का सर्वे करने के बाद ये सलाह देंगे कि इसमें क्या चीज़ कमी है, क्या अच्छा क्या ख़राब है, क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए।
इसके अतिरिक्त अगर हमको उस समय इंश्योरेंस की ज़रूरत पड़ती है, देखिए जब भी कोई कंपनी हमसे कॉन्ट्रैक्ट करेगी, खेत वाले से कॉन्ट्रैक्ट करेगी और फसल का वो एक इंश्योरेंस टाइप देंगे कि भाई 5 एकड़ भूमि में अगर आप हमारा ये फसल उगाते हैं तो हम आपको इतना मिनिमम एश्योर करते हैं कि हम इतना आपको देंगे।
और ये प्राइस भी हम आपको देंगे। अब उसमें थोड़ा बहुत जो वज़न है उससे वेरी कर सकता है, मिनिमम प्राइस हम तय कर सकते हैं, लेकिन मिनिमम प्राइस फसल ख़राब हो सकती है, कभी ओलावृष्टि हो सकती है, कभी और समस्याएं हो सकती हैं। तो ये जो कॉर्पोरेट कंपनियां हैं इनका काम होगा कि ये पहले से इंश्योरेंस करवा के रखें। आपको ध्यान होगा कि अगर कोई कंपनी या कोई बैंक हमको होम लोन देती है तो होम लोन के साथ साथ उसका इंश्योरेंस भी करवाती है। इसलिए करवाती है क्योंकि कल को जिसका घर है वो घर टूट जाता है, कोई और आपदा आ जाती है, तो वो पैसे कहाँ से हमारी रिकवरी देगा, इसलिए वो इंश्योरेंस साथ में करवाते हैं। तो क्या है कि ये जो कंपनियां हैं इन कंपनियों की जिम्मेवारी होगी कि जब हमें वो एक प्राइस हमारा तय होगा, जब एक एग्रीमेंट होगा, तो कंपनी घाटे में नहीं जाना चाहती। किसान के पास इतना समय नहीं होता या किसान के पास इतनी रास्ते नहीं होते कि वो कहाँ इंश्योरेंस करवाए, कैसे सॉइल टेस्टिंग करवाए, क्या फसल में ज़रूरत है, क्या कितनी खाद डालनी है, कितना बीज डालना है, ये सब चीज़ें जो एक्सपर्टाइज होती हैं। हो सकता है कि हम जन्म से खेती करते आए हैं इसलिए हमको बहुत अच्छा लगता हो या हम जानते हों, लेकिन क्यों ना हम एक्सपर्ट्स की राय लें। तो ये कंपनियां जो हैं, जो 500 एकड़ भूमि में, 100 एकड़ भूमि में, 10 एकड़ भूमि में, 50 एकड़ भूमि में अपना एक पार्टिकुलर प्रोडक्ट हमको बुवाना चाहते हैं, तो फिर ये हमको एक्सपर्ट भी देंगे ताकि फसल उनके हिसाब से अच्छी पैदा हो और हमारा एक इंश्योरेंस भी होगा। ये सारी चीज़ें जो जिस प्रकार की अब चल रही हैं, तो सवाल ये आता है कि क्यों नहीं हम कॉर्पोरेट सेक्टर में उतरते, क्यों नहीं हम कमर्शियली चलेंगे, भाई हम किसान ही क्यों सबसे पिछड़ा रहे। अब जैसे एक समस्या आई कि एसेंशियल कमोडिटीज़ एक्ट, तो एसेंशियल कमोडिटीज़ एक्ट से फसल बाहर कर दी। अब लोगों की चिंता यह है कि भाई एसेंशियल कमोडिटीज़ से क्यों बाहर कर दी। एसेंशियल कमोडिटीज़ का मतलब ये होता है कि ये जो एसेंशियल कमोडिटीज़ हैं, जो चीज़ें हैं, वो आपको देनी ही पड़ेंगी, आप स्टोरेज नहीं कर सकते, आप उसको अपने हिसाब से नहीं बेच सकते, उसका एक प्राइस कैप तय कर सकती है सरकार। ये सब कुछ एसेंशियल कमोडिटीज़ में रहता है और उनकी सप्लाई करनी ही पड़ेगी। अरे भैया, सारी दुनिया की चीज़ें आप कमर्शियल चलाते हैं, हमारे किसान का जो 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 प्रोडक्ट है उस पर क्यों ये रिस्ट्रिक्शन, वो क्यों एसेंशियल कमोडिटीज़ में किसान को क्यों नहीं पैसे मिलने चाहिए? अगर मार्केट में सब्जी का रेट ज़्यादा जाता है तो आप इन कंपैरिजन जिसको सैलरी मिलती है, इन कंपैरिजन जिसको जो जॉब करता है उसकी बढ़ोतरी देख लीजिए। हमारा प्रोडक्ट अगर प्याज 50 रुपए किलो बिकेगा तो आप रिस्ट्रिक्शन लगा देंगे कि 20 रुपए में बेचना है। हमारा आलू अगर 100 रुपए में बिकेगा तो आप कह देंगे कि नहीं वो 20 रुपए में बेचना है। लेकिन जो सैलरीज आप दे रहे हैं, जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं, उनको आप हर साल उनका इंक्रीमेंट लगाते हैं, वो 2-2, 3-3 लाख रुपए उनकी सैलरियां पहुंच गई। क्या किसान का प्रोडक्ट जो 1947 में था, जितनी आमदनी किसान को 47 में दी, क्या 2020 में उतनी उस रेशियो में आमदनी बढ़ी है? क्यों नहीं बढ़ी? क्योंकि हमारा जो प्रोडक्ट है वो एसेंशियल कमोडिटीज़ में पड़ा हुआ है। जब हमको अच्छा रेट मिलने को होता है, वैसे ही सरकार उस पर क्वेश्चन मार्क लगाकर खड़ी हो जाती है और कहती है ऐसे नहीं ऐसे करेंगे। पांचवी जो इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें है वो ये है कि जो कोऑपरेटिव बैंक्स हैं, वो कोऑपरेटिव बैंक अब आरबीआई रेगुलेशन में चलेंगे। आरबीआई रेगुलेशन में, बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट में आपने कोऑपरेटिव बैंक्स को डाल दिया है। क्या है कि कोऑपरेटिव बैंक से नेतागिरी होती है। जैसे मैं बताऊं कि मुलायम सिंह यादव UTTER Pradesh में कोऑपरेटिव बैंक से ही बने, शरद पवार कोऑपरेटिव बैंक के खिलाड़ी हैं। इस प्रकार देश के बड़े बड़े जो पॉलिटिशियन हैं, जो रूरल पॉलिटिशियन हैं, जो किसान की पॉलिटिक्स करते हैं, ये सब कोऑपरेटिव बैंकों पर हावी हैं। और कोऑपरेटिव बैंक की एक समिति बनती है, जिसको चाहते हैं उसको देते हैं, जिसको चाहते हैं उसको नहीं देते। उन्होंने कहा कि जो इर्रेगुलरिटीज़ हैं जितनी भी कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ में, कोऑपरेटिव बैंक में, ये कोऑपरेटिव बैंक हम बैंकिंग रेगुलेशन में डाल देते हैं ताकि आरबीआई की गाइडलाइंस इस पर भी लागू होंगी। केवल उन मामलों को छोड़ दीजिए, दो एक मामले उन्होंने छोड़े हुए हैं जहां पर छोटे सीमांत किसानों को वो फाइनेंस करते हैं, उनको छोड़ दीजिए। और जहां पर बैंकिंग वर्ड इस्तेमाल नहीं होता, जहां बैंक नहीं है, वहां आप छोटी समिति बनाकर काम करते हैं, उनको हम बाहर निकालते हैं। लेकिन जो बड़े स्तर पर काम करते हैं, बैंकिंग रेगुलेशन से काम करते हैं, वो बैंकिंग रेगुलेशन में क्यों नहीं आएंगे? हमने के सबको याद होगा कि जिस समय नोटबंदी हुई थी उस समय बहुत सारे एलिगेशन लगाए गए थे कि पैसा कोऑपरेटिव बैंकों के माध्यम से ये इधर निकल गया, उधर निकल गया, ऐसा हो गया, वैसा हो गया। तो अब कोऑपरेटिव बैंक को बैंकिंग रेगुलेशन में डाल दिया गया है। तो अब जो किसानों के नेता हैं, जो किसानों की लीडरशिप करते हैं और पूरा उन्होंने हायरार्की बना रखी, वो पूरी जमीन से ध्वस्त हो चुकी है। इसलिए सबसे बड़ी समस्या जो इन लोगों की है वो ये है कि अब किसान पर राजनीति करेंगे तो करेंगे कैसे। हाँ, ये संभव है कि कॉर्पोरेट सेक्टर, कल को लोगों की चिंताएं हैं कि कॉर्पोरेट सेक्टर के हाथ में कहीं किसान ना बिक जाए। भैया, जब मिनिमम की बात हम कर रहे हैं, जब एग्रीमेंट्स की बात कर रहे हैं, तो उसकी मैकेनिज्म भी बनाएंगे कि अगर उसमें कोई धांधली होती है, नहीं भी कुछ होता है, तो एटलीस्ट किसान ने जो एडवांस ले रखा है वो तो किसान का हो गया, फसल अपनी बेच लेगा वो। किसान ने जो एडवांस ले रखा है, जो एडवांस में उसने कॉन्ट्रैक्ट किया है, अगर वो हमारी फसल नहीं खरीदता है तो हमारा जो एडवांस में पेमेंट आ चुका था वो तो हमारा ही आ गया, जो हमने फसल का बीज का पैसा ले रखा था। बाकी जो हमारा प्रोडक्ट है वो हम वैसे बेच लेंगे जैसे मार्केट में बिकता है। दूसरी बात इसमें यह आती है कि ऐसा ना हो कि हम कॉर्पोरेट सेक्टर के हाथ में फंस जाएं। अरे भैया, आपको सरकार पर विश्वास होना चाहिए। आपकी इस सरकार ने, जो केंद्र की सरकार बैठी हुई है, पहले ही 6-6 हज़ार रुपये साल का किसान को किसी ने दिया क्या? 6,000 रुपये हर 4 महीने की एक किश्त 2,000 रुपये की किसान के खाते में डाल दी है। और आपको विश्वास होना चाहिए कि अगर ये सफल ना हुआ, अगर कॉमर्शियली हमने खेतों को ना डील कर पाए, तो फिर सरकार आपकी ही है, किसी और की नहीं है। सरकार बिल्कुल कटिबद्ध है। लेकिन सरकार जहां तक कोशिश कर रही है कि जो विदेशों में नीतियां चलती हैं, जो विश्व के बड़े देशों में नीतियां चलती हैं, जहां पर कॉमर्शियली डील किया जाता है फार्मर्स को, वैसे चलाने की कोशिश की जा रही है ताकि फार्मर जो है वो एक निचले तबके से निकलकर ऊपर आए और एक व्यापारी की तरह काम करने लगे। हाँ, अगर कोई समस्या आती है तो सरकार आपकी है, सरकार उसको निजात कर देगी, आपको सरकार रिलीफ देगी और रेगुलेशन लेकर आएगी। मैं इस विषय पर एक ही बात कहना चाहता हूं कि किसान को कमर्शियली क्यों ना बेनिफिट मिले, किसान के बढ़े हुए फसल का रेट क्यों ना मिले, किसान को अच्छी फसल क्यों ना मिले, किसान संसार हिंदुस्तान के किसी कोने में क्यों ना बेच पाए, किसान हिंदुस्तान में क्यों ना फ्री हो, किसान क्यों लेवीज में फंसे, किसान क्यों मिनिमम सपोर्ट प्राइस पर बेचने के लिए मजबूर हो क्योंकि उसको मंडी नहीं मालूम। मैं कह रहा हूं कि पुरानी व्यवस्था जितनी भी है सब कुछ बनी हुई है, नए ऑप्शंस हमको दिए गए हैं, इन ऑप्शंस का अगर हम इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो हम ना करें। किसी ने हमको बाध्य नहीं किया कि आपको नए ऑप्शंस का इस्तेमाल करना ही पड़ेगा, आपको मंडी के बाहर ही बेचना है या आपको घर में ही बेचना है या आप कॉर्पोरेट सेक्टर से कॉन्ट्रैक्ट करिए, आप बिल्कुल स्वतंत्र है। ये नए ऑप्शंस हैं, इन नए ऑप्शंस का हम इस्तेमाल कर सकते हैं तो करेंगे, नहीं कर सकते तो नहीं करेंगे, इसमें कोई समस्या की बात ऐसी नहीं है। मुझे लगता है कि एक अच्छा बिल है और अगर कुछ अप एंड डाउन्स होते हैं तो सरकार आपकी है, आपकी मदद करने के लिए कटिबद्ध है। इसलिए अब मुझे लगता है कि मोदी पर अब 6 साल के बाद भी विश्वास हम नहीं कर पा रहे हैं, ये हमारे लिए विडंबना है। Okay, thank you.
इस पूरी ऑर्गेनाइजेशन को चलाने के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन से हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, जिससे कि लॉ स्टूडेंट्स को, लॉयर्स को और आम आदमी जो लॉ जानना चाहता है वो पेड क्लासेस का लाभ ले सकता है।